हेलो माय डियर वंस, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ serotonin के बारे में। बहुत ही फेमस केमिकल है ना, आज सब जानते हैं। ये जो चेहरे पर मुस्कुराहट होती है, हमारा अच्छा सा मूड रहता है, serotonin इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। So four major happy hormones, dopamine, oxytocin, serotonin, endorphin, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी हैप्पीनेस के लिए, हमारी हेल्दी लिविंग के लिए। सो, उसी में से, उसी फैमिली में से एक इम्पॉर्टेंट केमिकल serotonin के बारे में आज मैं बात करने वाली हूँ। मैं आपको ऐसे नेचुरल वेज बताऊंगी, 25 ऐसी एक्टिविटीज़ बताऊंगी जिसको करने से इंस्टेंटली serotonin की बारिश आपके ऊपर होने लगेगी। और serotonin कितना इंपॉर्टेंट है, उसका क्या फंक्शन है, कितना ज़रूरी है हमारे लिए, क्यों उसे हमें हर वक्त रिलीज़ कराते रहना है, इस सब की इंपॉर्टेंस को भी हम समझेंगे। हम सीखना शुरू करें उससे पहले आप Dr Kashika Jain ऐप को डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप मेडिटेशन करें, ब्रीदिंग exercise करें और उससे भी serotonin की बारिश होती है, आप एकदम रिलैक्स रहें। तो चलिए सीखना शुरू करते हैं। serotonin जानते ही ना कितना इंपॉर्टेंट है। देखिए किस लिए मूड रेगुलेट करता है, हमारे मूड मैनेजर है ये, मूड को रेगुलेट करना है ना, जिसकी वजह से हम कहते हैं ना भाई अच्छे मूड में है कोई, अरे भाई बड़े ख़राब मूड में हो, क्या है, serotonin ऊपर नीचे हो रहे हैं। स्लीप के लिए जो serotonin है वही मेलाटोनिन में कन्वर्ट होता है, हमारी स्लीप वेक साइकिल को रेगुलेट करता है। अगर serotonin का लोचा चल रहा है तो फिर मेलाटोनिन भी गड़बड़ चलेगा। इसीलिए अगर देखिए कि जैसे कि अगर कोई पर्सन के अंदर serotonin लेवल लो चल रहे होते हैं तो उसको क्या है, एंग्जाइटी या एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स जितने भी होते हैं, डिप्रेशन, इस तरीके की ऑब्सेसिवनेस, अटक जाना कहीं पर भी प्रॉब्लम्स होती हैं। और जिसको भी इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम आती है उसकी नींद डिस्टर्बेंस होती है, क्योंकि serotonin और मेलाटोनिन रिलेटेड है। इसी तरह से एपेटाइट एंड डाइजेशन, आपको जो भूख लगती है, है ना, भूख नहीं लग रही है, या जो आपको खाना खाने के बाद एक फिल्ड वाली फीलिंग आती है, कहाँ से आती है? serotonin की वजह से आती है। आपको अगर अंदर कुछ भी आपके डाइजेशन में गड़बड़ चल रही है ना, पेट में कुछ भी आपको इरिटेबल फील हो रहा है, आईबीएस का प्रॉब्लम क्या serotonin की गड़बड़ी की वजह से हो जाता है। सो, हमारा serotonin 90% डाइजेस्टिव सिस्टम में हमारे बनता है, हमारे पेट में बनता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे एपेटाइट और डाइजेशन के लिए। कॉग्निटिव फंक्शन, हमारा मेमोरी, कोई भी नई चीज़ को सीखने की सब एबिलिटी हमारे अंदर कौन रेगुलेट करता है, कौन सा केमिकल उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, और भी रिस्पॉन्सिबल है लेकिन इंपॉर्टेंट रोल निभाता है हमारा serotonin. और सेक्सुअल फंक्शंस, आप जानते ही हैं जो भी लोग एंग्जाइटी डिप्रेशन में आ जाते हैं serotonin की गड़बड़ी की वजह से, तो उनको सेक्सुअल लाइफ में भी प्रॉब्लम आने लगती है। किसी को प्रीमेच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम आती है तो किसी को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम आती है, अलग अलग, किसी का बिल्कुल ही लिबिडो लो हो जाता है, उसका इंटरेस्ट नहीं रहता है। सो इस तरीके के अलग अलग लोगों को सफरिंग होने लग जाती है। और सोशल बिहेवियर, जो हम सोशली लोगों से मिलते हैं, एम्पैथी, जो भी हम लव अफेक्शन उनके प्रति दिखाते हैं, अच्छी तरह से नाइसली बिहेव करते हैं, उस सब में भी हमारा serotonin, क्योंकि वो हमारा मूड मैनेजर है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और हो गया हमारा ब्लड क्लॉटिंग, हमारे अंदर जो प्लेटलेट्स होती हैं उसमें serotonin स्टोर रहता है और ब्लड क्लॉटिंग के वक्त वो रिलीज़ होता है वहाँ से। इसी तरह से बोन हेल्थ, अब रिसर्चेस प्रूव करती जा रही है कि बोन मेटाबॉलिज्म के लिए भी हमारा serotonin बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है और तमाम रिसर्चेस अभी भी चल रही हैं कि पता नहीं किस किस चीज़ के लिए और रिस्पॉन्सिबल है। आपको तो पता ही ना, इवॉल्व हो रहा है साइंस का फील्ड। पर ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, कितने सारे फंक्शंस हैं और serotonin लेवल ऑप्टिमम लेवल के हमारे अंदर होने ही चाहिए, तभी हम हंसते मुस्कुराते अच्छे मूड में भाई अपनी भी लाइफ बढ़िया तरीके से जिएंगे और दूसरों की लाइफ में भी कुछ खुशियाँ अच्छी तरह से ऐड कर पाएंगे। क्योंकि अगर हम ही चिड़चिड़ाए हुए हैं, हमारा ही मूड बिल्कुल सड़ा हुआ है, हम ही कुछ अपने अंदर से फील नहीं कर पा रहे हैं, तो दूसरों को खुशियाँ क्या देंगे? हम दूसरों की लाइफ में भी प्रॉब्लम क्रिएट ही करेंगे। तो serotonin बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जो इंस्टेंटली आपको serotonin की बारिश करा सकती हैं और आप उस बारिश में भीग कर मौजा ही मौजा। सो देखिए वो है सनलाइट एक्सपोजर। अब भाई सनलाइट है ना, कुदरत ने हमें सन दिया है, जितना हम ग्रेटफुल हों उतना कम है। आप जब सनलाइट एक्सपोजर करते हैं, सुबह सुबह की नन्ही नन्ही सी किरणें जब आपके ऊपर पड़ती हैं, आपको serotonin की बारिश हो रही होती है समझो वो, और आपके लिए वो मोमेंट इतना अमेजिंग होता है क्योंकि उस टाइम पर आपकी serotonin भी बहुत बढ़ रहे होते हैं, आपके सातों चक्रा एनर्जाइज हो रहे होते हैं, आपका मूड अच्छा रहेगा, इस बात की गारंटी उस वक्त आपको मिल रही होती है। लेकिन आज हम सनलाइट को अवॉइड करते हैं, आपको सनलाइट को अवॉइड नहीं करना है। गर्मियाँ भी हैं तो सुबह की जो नन्ही नन्ही किरणें हैं वो आपको ज़रूर लेनी है। सनलाइट केवल सर्दियाँ भगाने के लिए नहीं है या केवल एक रोशनी पर्पज़ से नहीं है, वो हमारे लिए, हमारे दिमाग के लिए, शरीर के लिए, सबके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो सुबह की उगती हुई जो धूप है, जब सूरज निकलता है तो उस टाइम पर आप सिर्फ पंद्रह मिनट अगर तसल्ली से बैठकर हल्के कपड़े पहनकर सनलाइट ले लेंगे तो आप देखेंगे आपके अंदर serotonin लेवल बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहेंगे। किसी वजह से आप मॉर्निंग में नहीं ले पाते हैं तो फिर शाम को साढ़े चार बजे के बाद जब सूरज बिल्कुल ढलना शुरू हो जाता है उस वक्त भी आप धूप ले सकते हैं, बट मॉर्निंग में सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है, आपको ज़रूर लेनी चाहिए। तो उससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप इसके साथ थोड़ा सा और एफर्ट डालें और तेल मालिश कर कर सनलाइट लें तो कहते हैं ना सोने पे सुहागा हो जाएगा। सो आपके अंदर रिलैक्सेशन का लेवल बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आप एकदम पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट कर देंगे क्योंकि मसाज से वो आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा और सनलाइट मिलेगी, बस मज़े ही मज़े आ जाएंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और है फिज़िकल एक्सरसाइजेस। जब आप फिज़िकल मूवमेंट करते हैं एक्सरसाइजेस तो आपके उससे एंडोर्फिन भी रिलीज़ होते हैं, वो मदर केमिकल है, है ना, और serotonin भी रिलीज़ होते हैं। आप देखिए आफ्टर एक्सरसाइज या कोई भी आप फिजिकल एक्टिविटी ऐसे कर रहे हैं जिसमें इंटेंस वर्कआउट कर रहे हैं, उसके बाद कितना आपका मूड अच्छा हो जाता है, एकदम चेहरे पे कुछ अलग ही ग्लो आता है। सो फिजिकल एक्सरसाइजेस आपके डेली रूटीन का पार्ट होनी चाहिए। सुबह के टाइम बस उठ जाओ, सुबह का समय कफ काल होता है, आलस का समय होता है, लेकिन जिसने इस आलस देवता पर, जो आलस्य का देवता, वो कहते हैं ना आलस्य को अपना देवता बना लिया, जबकि देवता नहीं है वो दानव है। तो जो इस आलस्य को दानव की जगह देवता की तरह देखता है और बोलता है अरे वाह उसकी गोदी में आराम से सो जाऊँ मैं, वो बहुत ज़्यादा खोता है। वो कहते हैं ना जो सोवत है सो खोवत है। तो आप अपनी हेल्थ भी खो रहे हैं, आप अपना टाइम भी खो रहे हैं। जो कुछ अच्छा आपके लिए वेट कर रहा था आप सबसे बोल रहे हैं भैया मेरे पास टाइम नहीं है, जाओ। सो आपको समझना है कि आलस्य देवता नहीं दानव है और इस दानव पर आपको विजय पानी है। और आपको समझना है कि सुबह जल्दी उठो और जाओ, एक्सरसाइज करो, हाथ पैर हिलाओ, किसी भी फॉर्म में करो, जिम में जाओ, मैदान में जाके दौड़ो, कुछ भी स्ट्रेचिंग करो, कुछ भी किसी भी तरीके से फिजिकली मूव करो, फिर देखो कितना ज़्यादा serotonin लेवल मेंटेन रहेगा और आप बहुत खुश रहोगे। मेडिटेशन, मेडिटेशन करना बहुत अच्छा है। मेडिटेशन यानी कि ध्यान प्रक्रिया, यानी कि अपनी चेतना को एक जगह आपको इकट्ठा कर लेना, एकाग्र। बहुत तरीके के मेडिटेशन है, गेजिंग मेडिटेशन है, आपका गाइडेड मेडिटेशन है, साइलेंस मेडिटेशन है, ऑब्जर्वेशन मेडिटेशन है, माइंडफुलनेस मेडिटेशन, बहुत सारे तरीके के मेडिटेशन है। जो सूट करता हो वैसा कर लो, करो। और कुछ नहीं तो आराम से बैठ जाओ, सबसे सिंपल अपनी सांसों को आता जाता देखो। शुरुआत में मन नहीं भी लग रहा कोई बात नहीं, वेट करो, लगेगा। थॉट आ रहे हैं ना उन्हें रिजेक्ट करने में, ना उनसे दोस्ती करने में, नहीं आ रहे, आने दो, अपने आप चले जाएंगे, बैठे रहो। जब लगातार आप एक जगह 21 डेज तक आप बैठे रहोगे तो धीरे धीरे आपका माइंड उससे कंडीशन हो जाएगा, आपके उस पोस्चर से, आपके उस टाइम से, आपके उस प्लेस से, और धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपका माइंड सेट हो जाएगा। ये मंकी माइंड है, इसको समझने में थोड़ा सा समय लगता है। आप मेडिटेशन करिए, मेडिटेशन के बाद serotonin की बरसात होती है। आपने देखा होगा ना कि जो भी लोग मेडिटेशन स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में होते हैं उनके चेहरे पर एक अलग सा ही ग्लो रहता है। वो क्यों रहता है? उनके अंदर ऑप्टिमम लेवल रहता है serotonin का। सो मेडिटेशन एक आपका गॉड के साथ अपॉइंटमेंट है, क्योंकि आप भगवान का ही तो अंश हो ना। आप अंदर जब जाते हो आप देखोगे 10 मिनट के मेडिटेशन के बाद भी आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा सुकून महसूस करते हो। तो शुरुआत में ट्राई करो, थोड़ी सी डिफ़िकल्ट आ रही है कोई बात नहीं, लगे रहो, आपको इसमें विजय हासिल होगी ही होगी, बस आपको लगे रहना है। और है डीप ब्रीदिंग, डीप ब्रीदिंग ज़रूर करनी है। सारी मैं अलग अलग एक्टिविटीज़ इसलिए बता रही हूँ कि भाई इतनी सारी एक्टिविटीज़ होंगी तो आप कर ही लोगे कोई ना कोई। तो डीप ब्रीदिंग करो। देखो हमारी बॉडी एंड माइंड को, हमारी चेतना से हमारे शरीर को क्या कनेक्ट करता है? हमारी सांस। अगर कोई कभी ऐसे अनकॉन्शियस हो जाता है, गिर गया कहीं, तो आप क्या करते हो उसे चेक करने के लिए, है या गया, क्या करते हो? देखते हो ना सांस चल रही नहीं चल रही है। सांस बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप लंबा गहरा सांस लेते हो, पेट से सांस अपने अंदर भरते हो और फिर उसे धीरे धीरे छोड़ते हो, सो आपके अंदर पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है। आपकी बॉडी एंड माइंड के बीच में जो बातचीत हो रही होती है, जो मैसेज कन्वे हो रहा होता है, बॉडी भी बता रही होती है ऑल इज़ वेल, माइंड भी बोल रहा है ऑल इज़ वेल। तो आपस में दोनों एकदम रिलैक्सेशन का मैसेज कन्वे करने लग जाते हैं। और जब यहाँ पर कोई भसड़ नहीं मची हुई है, कोई गड़बड़ नहीं हो रही है, कोई मतलब कचरा नहीं है, तो क्या होता है, मन अच्छा ही रहता है, मूड अच्छा ही रहता है, हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, खुशी ही खुशी। मतलब serotonin क्या है, खुशी का केमिकल है ना, तो खुशी की बारिश हो रही होती है। सो डीप ब्रीदिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने देखा भी होगा कभी आप किसी बात पे डरे होते हैं, पैनिक होते हैं, तो क्या होता है, आपकी सांसें बहुत शैलो हो जाती हैं। और आप जब उन्हें धीरे धीरे लंबी गहरी सांस लेकर डीप करते हैं तो क्या होता है, वो सब फीलिंग डिस्कम्फर्ट बॉडी से चला जाता है, दिमाग भी शांत हो जाता है, क्योंकि बॉडी एंड माइंड आपस में एक दूसरे से इतना क्लोजली लिंक्ड है, हर समय एक दूसरे को मैसेज दे रहे हो। और आपका सबकॉन्शियस माइंड तो आपको पता ही है बॉडी को रेगुलेट करता है। जरा सा भी देखा वो कुछ इमरजेंसी है, कुछ डर है, थ्रेट चाहे असली हो या नकली हो, लेकिन उसने तो क्या है, फाइट फ्लाइट ऑन कर देना है कि रिस्क कौन लेगा भाई। तो डीप ब्रीथिंग अगर आप डेली करते हो तो आप फाइट फ्लाइट मोड में कम, रेस्ट डाइजेस्ट मोड में ज़्यादा रहते हो। और है लिसनिंग टू म्यूज़िक। म्यूज़िक, आप कौन सा म्यूज़िक सुने, सूदिंग म्यूज़िक, हा हो वाला बहुत नहीं है वो, ठीक है, उस पर कभी लगाया और डांस कर लिया, सूदिंग म्यूज़िक। जो भी आपका टेस्ट है म्यूज़िक का ना, उसके आप समय के हिसाब से भी कर सकते हैं, आप कंपनी के हिसाब से भी कर सकते हैं, आप जो भी म्यूज़िक आपको पसंद है वो सुनना है। लेकिन थोड़ा शांति प्रिय म्यूज़िक सुनेंगे तो और भी ज़्यादा रिलैक्सेशन। अब आपने म्यूज़िक सुना था और आपने सुन लिया अरिजीत सिंह के गाने जो दुख भरे हैं, दुखड़े, और पता चला उसने आपके हार्ट चक्र की एनर्जी को ख़त्म कर दिया, आप और लो फील करने लग गए। म्यूज़िक हमेशा ऐसा होना चाहिए जो आपके अंदर एनर्जी भर दे, जो आपको पीस का एहसास कराए, जो नेचर से कनेक्टिविटी कराए, आपको सुकून दे। उसके वर्ड्स ऐसे होने चाहिए, या उसमें जो भी टोन, रिदम, म्यूज़िक, सब कुछ जो भी है उसकी प्रॉपर्टीज़ वो सब ऐसी होनी चाहिए जो दिमाग को शांत कर दे, सेफ्टी का एहसास करे, कॉन्फिडेंस से भर दे आपको। ऐसा होना चाहिए आपका म्यूज़िक। तो आप बस आराम से म्यूज़िक को एंजॉय करेंगे, उसके बाद भी आप बहुत रिलैक्स जो फील करते हैं, एकदम से मूड अच्छा हो जाता है। क्यों? क्योंकि उससे serotonin रिलीज़ हो जाता है। और है डांस। डांस करना बहुत ही अच्छा है। हाँ, अब आप लगा सकते हैं कोई भी ऐसे हाय हुल्ला वाला, शोर शराबे वाला गाना लगाइए कुछ भी, और नहीं तो कुछ आपको लगता है डांस भी नहीं आता तो ढोल लगाइए और बस ऐसे ही हाथ पैर हिलाने लग जाइए, उससे भी आपको बहुत अच्छी तरह से अंदर serotonin की बारिश होगी, साथ के साथ एंडोर्फिन भी रिलीज़ होंगे। और ये चारों जो है ना एक परिवार के dose chemicals, dopamine, oxytocin, serotonin and endorphin, ये सारे क्या करते हैं, एक आया तो बोलते हैं मैं भी आया, और आप देखिए कि एक को बुलाने से और भी बाकी तीन आ जाते हैं, फ़ायदा ही फ़ायदा हो जाता है और आप बहुत ही अच्छा फील करते हैं ना। जो भी डांस करते हैं उसके बाद कितना अच्छा सा फील होता है, जबकि उसमें तो आपने बहुत मेहनत करी होती है, आपके हाथ पर हिले होते हैं, कॉन्टीन्यूसली आप मूवमेंट में होते हैं, बट फिर भी मूड बड़ा अच्छा होता है, थकान नहीं होती उस वक्त, बल्कि और हम रिफ्रेश फील करते हैं। सो ये क्यों होता है? क्योंकि हमारे अंदर हैप्पी हार्मोन्स रिलीज हो रहे होते हैं।
लाफिंग, हंसो भाई, खुलकर हंसो। आजकल तो लोगों की स्माइल भी इतनी कॉन्स्टिपेटेड हो गई है भाई, सब ऐसी नकली हंसी हंसते हैं कि बस पूछो ही मत। अरे यार खुल खिला के हंस लो, खूब खुल के हंसो ना, कहते हैं ना बिल्कुल एकदम से ऐसे कि यहाँ पे ना ऐसा लगने लगा अरे यार बहुत ही हंस लिए, पेट में ऐसा लगने लगे कि अरे यार क्या हो रहा है, बस आंखों से आंसू से आ जाए, इतना ज़्यादा एक बार दिन में हंसो। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, अपनों के साथ बैठना पड़ेगा, है ना, कुछ ऐसा सिनेरियो क्रिएट करना पड़ेगा या कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करना पड़ेगा जिससे आए, या फिर एक्सरसाइज के तौर पर भी आप इसे कर सकते हैं। योगा में एक एक्सरसाइज होती है ना, लाफ्टर एक योगा होता है, तो उसमें कितना ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं। तो जिस वक्त आप बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं, नेचुरली आपको किसी बात को सुनकर, किसी को देखकर ऐसे हंसी आ रही है, अच्छी बात है। अदरवाइज़ आप इसे एज एन एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, उससे बहुत serotonin की बारिश होती है। अब आप बिल्कुल हर वक्त ऐसे बत्ती सी दिखाकर नहीं हंस सकते ज़ोर ज़ोर से, तो कम से कम दिन में चालीस पचास बार बढ़िया से स्माइल करो, क्योंकि जैसे ये स्माइल से ब्रेन को मैसेज जाता है तो brain all is well, all is well, और फिर serotonin की बारिश बारिश बारिश। सोशलाइजिंग, मैंने बताया ना, सोशलाइजिंग करते हैं तो हम लोगों से मिलते हैं, लेकिन आज तो बस उल्टा ही हो रहा है, क्योंकि इतने ऑलरेडी हमने अपने अंदर नेगेटिव बिलीव बना रखे हैं, इतने सारे नेगेटिव इमोशंस भर लेते हैं। सो सोशलाइजिंग हम क्या करते हैं, मोस्टली फिजिकल ना करके वर्चुअल करते हैं पहली बात तो। और वर्चुअल वर्ड बड़ा ही फेक वर्ड है, सब अपना अपना बेस्ट दिखा देते हैं, कचरा कोई नहीं दिखाता। तो क्या हो रहा है, सोशलाइजिंग आपकी वर्चुअल जब आप करते हैं आपको कोई बेनिफिट नहीं देती, लेकिन जब आप फिजिकल करते हैं तो आप अपनी सेंसेस से एक्चुअल क्लूज पकड़ लेते हैं, तो वहाँ पर आपको इतनी इनसिक्योरिटीज़ फियर नहीं होते हैं वहाँ पे, बल्कि आपका फ़ायदा होता है। आपके अंदर ऑक्सीटोसिन भी रिलीज़ होता है, आपके अंदर serotonin भी रिलीज़ होता है। आप अगर सोशलाइजिंग के साथ साथ कुछ मूवमेंट भी कर रहे हैं तो आपके एंडोर्फिन भी रिलीज़ होंगे, है ना, बहुत सारा ऐसा कुछ रिलीज़ होता है। आप किसी पर्पज़ से गए हैं तो आपके डोपामिन भी रिलीज़ होंगे कुछ अचीव करने के बाद, तो सारे हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ होने लगे। तो वर्चुअल नहीं, एक्चुअल फिजिकल उसमें विजिट कीजिए, अपने डियर वंस के साथ सोशलाइजिंग कीजिए, बहुत ही ज़्यादा आप अच्छा फील करेंगे। तो डेली बेसिस पर नहीं तो कम से कम वीकली आपको ज़रूर अपने क्लोज वन से मिलना ही चाहिए। पेटिंग एनिमल्स, है ना, एनिमल थेरेपी भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है इसमें। अगर जैसे कुछ बहुत सारे घरों में ना इतने फैमिली मेम्बर्स नहीं होते हैं, तो क्या है कि कोई पेट पाल लेते हैं। आपने एक्सपीरियंस भी क्या होगा कि पेट भी ना आपके घर का एक ऐसा खिलौना था जिसके साथ आप खेलते हैं, तो वो आपको इतनी अच्छी सूदिंग फीलिंग देता है, आपको हंसाता भी है, आपका पूरा एंटरटेनमेंट करता है, आपको दौड़ाता भी है, सब कुछ करता है, है ना। एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी, एक लव, क्योंकि जैसे आप आते हैं तो वो आपकी तरफ दौड़ कर आता है, कभी पूँछ हिलाता है, कभी गोल गोल घूमता है, इस तरह से कितना एहसास अच्छा हमें देता है ना। तो पेट पालना भी अपने आप में एक मतलब अच्छा वो है, अगर आपके घर में आप पाल सकते हैं, और नहीं भी है तो अक्सर कभी स्ट्रीट डॉग वगैरह किसी को भी इस तरीके से आप वो कर सकते हैं।
तो इस सबसे भी आपके अंदर serotonin की बहुत ज़्यादा बारिश होती है। और कुछ नहीं, आप सिंपली किसी भी एक पेट पेट नहीं है आपके पास, आप बाहर भी किसी को ऐसे डॉग वगैरह को इस तरीके से डेली एक रूटीन बना सकते हैं कि आपको उसको कुछ खाना डालना है और जब उसे आप खाना डालें तो उसे बहुत प्यार करें, सहलाएं, तो आप देखेंगे कि आपको अंदर से बेहद उस टाइम पर खुशी का एहसास होगा, आपका मूड बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आप ऐसे कर कर तो देखिए, और कुछ नहीं, डॉग नहीं तो काऊ को, किसी को भी ऐसे कर सकते हैं आप, और आप देखेंगे कि आपका ही फ़ायदा हो रहा है उसमें, आपको बहुत अच्छा फील होगा। योगा, योगा से होगा, ज़रूर ही होगा, योगा को करना पड़ेगा, है ना, सिर्फ सुन लेने से नहीं होगा। तो डेली आप योगासन्स करें। आप योगा के बहुत सारे फॉर्म हैं, ठीक है, आजकल तो मॉडर्न योगा भी है, ज़रूरी नहीं आपको बिल्कुल हठ योगा करना है, अष्टांग योगा करना है, इतने टिपिकल फॉर्म भी नहीं कर सकते, तो आजकल मॉडिफाइड योगा के बहुत सारे ऐसे आसन हैं, कहीं से भी स्टार्ट करें, बिगनर हैं बट करें, क्योंकि योगा से बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलता है, क्योंकि आपकी बॉडी में अलग-अलग जब आप आसन करते हैं, इतने मूवमेंट आते हैं, तो आपके चक्रास भी एनर्जाइज होते हैं, आपकी फुल बॉडी में एक स्ट्रेच आता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील होता है। और जितना आप अपनी बॉडी का ख्याल रखेंगे उतना माइंड हेल्दी रहेगा आपका। तो आपको योगा ज़रूर करना है उससे, क्योंकि serotonin की बारिश होती है और serotonin अलग नहीं है, अपने और तीन भाई बंधुओं को आवाज़ लगा ही लेता है। और देखते हैं कौन सी एक्टिविटीज़ हैं। ईटिंग कार्बोहाइड्रेट्स, अब आप क्या-क्या खा सकते हैं? अगर आप फल खाते हैं तो आप बनाना खा सकते हैं, एप्पल खा सकते हैं, पपाया खा सकते हैं। अगर आपको सीड्स खाने हैं तो आप क्या खा सकते हैं, आप सनफ्लावर सीड्स खा सकते हैं, चिया सीड्स खा सकते हैं, फ्लैक्स सीड्स खा सकते हैं, आप आलमंड, वॉलनट्स, इतनी सारी वैरायटी है कि आप इतनी सारी चीज़ें, स्वीट पोटैटो खा सकते हैं, ओट्स खा सकते हैं। ये सबसे आपके अंदर, ये सब क्या है कि आपके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स, अमीनो एसिड और फिर उससे ट्रिप्टोफैन सब मिलाकर ये सब कॉम्बिनेशन serotonin की बारिश खाने खाते वक्त भी। अभी तो मैंने बताया आपको कि आपके 90% serotonin आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में, गट एरिया में पाया जाता है। सो खाने पीने से इसका बहुत ही क्लोज लिंक है। और बाकी भाई आप मौसम के अनुरूप सब कुछ अच्छी तरीके से खाते पीते रहते हैं तो सारे केमिकल्स शरीर अपने आप ही बनाता है, क्योंकि प्रकृति बहुत ही समझदार है। उन्होंने किस मौसम में हमारा कैसा आहार होना चाहिए उसके लिए फल सब्जियां सब हमें मौजूद कराई हैं। अब हम खुद ही बदमाशी करने लग जाएं तो क्या कर सकते हैं। सो आप ये सब भी कर सकते हैं, इससे आपका serotonin लेवल बहुत अच्छा मेंटेन रहता है। ईटिंग डार्क चॉकलेट्स, सो हम तो बहुत हेल्थ कॉन्शियस हैं, हम डार्क चॉकलेट कैसे खाएंगे, वेट बढ़ा देंगे। खा लो कभी कभी। डार्क चॉकलेट खाने से मूड बहुत अच्छा हो जाता है, है ना। क्यों? क्योंकि serotonin को रिलीज़ करने में मदद करती है। बच्चे नहीं, कोई भी खा सकता है, बड़े भी। ग्रैटिट्यूड जर्नलिंग, जब आप ग्रैटिट्यूड जर्नलिंग करते हैं, आप लिखते हैं, थैंकफुलनेस वाले जोन में होते हैं, वो भी जो आपकी लाइफ में पहले से अच्छा हो चुका है और वो भी जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं एडवांस में, उसके लिए ग्रैटिट्यूड पे करते हैं। तो हमारे माइंड के साथ क्या है, जो चीज़ अभी हो चुकी है और हम उसे रिकॉल करते हैं तो माइंड को ऐसा लगता है ये चीज़ दोबारा हो रही है। तो एक बहुत ही शॉर्टकट तरीका है हैप्पी हार्मोन्स को बढ़ाने का कि आप अपनी हैप्पी मेमोरीज़ को याद कर पर उन्हें लिखो, ग्रैटिट्यूड, थैंकफुलनेस। क्योंकि आप थैंक यू कब कहते हो? जब सब आपकी लाइफ में सब कुछ सही चल रहा होता है, आपकी कोई प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, किसी ने आपकी मदद की होती है, तो एक सेंस ऑफ सेफ्टी जब आपके ब्रेन के पास रहेगी तो बोलेगा सब ठीक है भाई, ऑल इज़ वेल, लो serotonin की बारिश कर देते हैं। सो ग्रैटिट्यूड जर्नल लिखना बहुत ही अच्छी हैबिट है। गार्डनिंग, गार्डनिंग करना बहुत ही अच्छा है। माँ प्रकृति से हम जुड़े हुए हैं, तो जब हम गार्डनिंग करते हैं, है ना, नंगे पैर वहाँ रहते हैं, तो मिट्टी, हवा, धूप, पानी सब पंच तत्वों के संपर्क में आ जाते हैं और फिर पूरा का पूरा परिवार serotonin के साथ एंडोर्फिन, डोपामीन, ऑक्सीटोसिन, सारे के सारे भाई बंधु कहते हैं मैं भी आया, मैं भी आया। और बस गार्डनिंग की एक्टिविटी से आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा खुशी का सुखद एहसास पाते हैं। स्माइलिंग, अभी मैंने बताया दिया पहले ही लाफ्टर में कि अगर आप हंस नहीं सकते हैं ज़ोर ज़ोर से हंसने में तो स्माइल करते रहें। 40 से 50 बार आपको स्माइल करना है। सो, मैंने आपको ये इतने सब पार्ट्स में एक्टिविटीज़ इसलिए बता रही हूँ, कोई तो जमेगी, कोई तो आपके सीन में, दिन में, सिचुएशन में, टाइम के अकॉर्डिंग ग्रुप में कहीं तो फिट होगी। सो स्माइल करते रहो, बात बात पे स्माइल करो, प्रॉब्लम में भी वैसे हो मुस्कुराते रहो। किसी ने अगर कुछ भी उल्टा सीधा भी बकवास कर दिया तो अंदर अंदर मुस्कुराओ, सामने नहीं मुस्कुरा सकते तो अंदर अंदर मुस्कुराते रहो। जितना मुस्कुराओगे अंदर बाहर उतना ज़्यादा serotonin की बारिश होती रहेगी। तो मुस्कुराओ, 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 बिना किसी रीज़न के भी मुस्कुराओ, खूब स्माइल करो, इतनी ज़्यादा स्माइल, क्योंकि आप देखो किसी के तरफ अगर आप देख के स्माइल करोगे तो उसके चेहरे पर भी स्माइल आ जाती है, उसे रीज़न समझ में नहीं आता, लेकिन स्माइल इतनी इन्फेक्शियस होती है, इतना तेज़ी से इन्फेक्शन स्प्रेड करती है कि सामने वाले के चेहरे पर भी स्माइल आ जाती है। और जब आप दूसरे के चेहरे पर स्माइल सजा रहे हैं तो आपका भी फ़ायदा है। सो, आप हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, बिना किसी रीज़न के भी मुस्कुराओ। वॉलंटियरिंग, आप किसी भी चीज़ के लिए वॉलंटियर कर सकते हो, किसी की मदद कर सकते हो। कितना सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन, कितना एक ऐसे ना आपकी आइडेंटिटी बूस्ट हो जाती है कि यस मैं मैं किसी लायक तो हूँ ना, ईश्वर ने मुझे बनाया है। तो वो एक जो सेंस ऑफ कुछ अचीवमेंट वाली एक फीलिंग आती है आपको, या एक हेल्प के बाद जो एक सेटिस्फैक्शन अंदर से मिलता है, उससे आपका serotonin रिलीज़ होता है। तो किसी की भी मदद ज़रूरी है कि वो मांगे, आप वॉलंटियर कर सकते हो, पूछ सकते हो आप उससे। आप कहीं पर भी एक्ट ऑफ काइंडनेस दिखाइए, आपका फ़ायदा ही फ़ायदा है, serotonin की बरसात होगी। अरोमा थेरेपी, फ्रेगनेंस से है ना, स्मेल हमारी जो सेंस है, सीधा कोई भी खुशबू आपकी नाक में जाती है तो कितना रिलैक्स करती है ना। तो बहुत सारी लेवेंडर हो गई, रोज़ हो गई, कोई भी ऐसे जो भी आपको फ्रेगनेंस पता आ, पसंद है, सो वो जो है ना आप क्या करें, आप उसे स्मेल करें। मतलब आप जहाँ पर भी आपका वर्क प्लेस है, आपका रूम है, वहाँ एक अच्छी सी फ्रेगनेंस हमेशा रखें। आप देखेंगे आपका माइंड उससे बिल्कुल शांत रहेगा और शांत दिमाग बहुत अच्छा वो करेगा, सब कुछ अच्छा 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 होता चला जाएगा, आपका मूड बिल्कुल अच्छा रहेगा।
आप एकदम से बिल्कुल बढ़िया फर्स्ट क्लास मूड में रहेंगे। आप देखते हैं ना किसी स्पा सेंटर वगैरह में भी, सैलून वगैरह में आप जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, सारा फ्रेगनेंस कितनी अच्छे से वो रखते हैं, तो बस एंटर करते ही एक आप डिफरेंट ही जोन में चले जाते हैं, आपको पक्का ही हो जाता है रिलैक्सेशन ही रिलैक्सेशन मिलेगा। तो ये भी आपके serotonin को रिलीज़ कराता है। क्रिएटिव आर्ट्स, कोई भी आप आर्ट फॉर्म अगर अपनाते हैं, उसको आर्ट को करते हैं, किसी भी तरीके का कोई भी ड्राइंग, पेंटिंग, किसी भी तरीके से कोई भी क्रिएटिविटी, एनी आर्ट फॉर्म, कुछ भी आपका, सो उससे भी आपके अंदर serotonin रिलीज़ होता है बहुत ज़्यादा। तो अपने उसमें कोई ना कोई ऐसा आर्ट फॉर्म ज़रूर अपनाइए, जो भी आपको आता है, जो भी आपके मन को भाता है, आपको जो भी कोई खुशी देता है, उसको ज़रूर करें। इससे serotonin की बारिश होती है। मसाज थेरेपी, मसाज ज़रूर करनी चाहिए डेली। मैं तो अपने हर क्लाइंट को बताती हूँ कि डेली आपको ऑयल मसाज करनी है, और मैं खुद करती हूँ ऑयल मसाज डेली, और इतना रिलैक्स रहती है बॉडी एंड माइंड अमेजिंगली। आप देखिए ना, कभी आप हेड मसाज लेने जाएँ, है ना, वो हेड मसाज करते करते यहाँ सब मसाज करता है, सारा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है, एकदम रिलैक्स, नींद सी आने लग जाती है। बॉडी मसाज के टाइम इतना रिलैक्सेशन मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि serotonin की बरसात होनी शुरू हो जाती है, एक एक मसल, एक एक टिश्यू, एक एक सेल सब रिलैक्स हो जाते हैं और एकदम, और वो सब क्या है, आपके अंदर serotonin की वजह से हो रहा है। वॉकिंग इन नेचर, वॉक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप चलोगे तो एंडोर्फिन से लेकर serotonin से लेकर और सोशलाइजिंग, दस लोगों से कम से कम दुआ सलाम होगी आपकी, तो ऑक्सीटोसिन भी रिलीज़ होंगे, है ना, आपका मूड बहुत ही अच्छा रहेगा, सब कुछ बिल्कुल फर्स्ट क्लास रहेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। तो वॉक करना ज़रूरी है। और क्या कर सकते हैं, कोल्ड शावर। कोल्ड शावर लेने से फिर से आपका वो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है, यानी कि एकदम रिलैक्सेशन वाला जोन, यानी कि माइंड को पता चल गया ऑल इज़ वेल, serotonin की बरसात, बारिश बारिश बारिश, तो आपको ज़रूर कोल्ड शावर लेना चाहिए। और आपको अब ये बोलेंगे आप ये तो गर्मी में ले सकते हैं, हम सर्दियों में कैसे लेंगे? हाँ भाई, मौसम के अनुरूप लेना चाहिए। तो आप सर्दियों में वार्म शावर लेना है आपको, है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप भरी सर्दियों में दिसंबर के महीने में आप बोले कि अभी तो कोल्ड शावर बताया था मैम ने serotonin के लिए, तो हमें दिसंबर में, जनवरी में जहाँ कड़ाके की ठंड पड़ रही है, हम कोल्ड शावर लेंगे। नहीं, मतलब यहाँ पर जहाँ हम रहते हैं भारतवर्ष में, you know like ज़्यादातर क्या होता है कि मोस्टली एरियाज़ में गर्मी वाला सीज़न ज़्यादा रहता है। सो कोल्ड शावर ऐसे लेना है जब आपका ठंड चल रही हो आपके एरिया में, तो उस वक्त आपको क्या है, वार्म बाथ लेना है। इसी तरह से माइंडफुल ईटिंग, जब आप माइंडफुल होकर खाते हैं पूरा अच्छी तरह से, पूरा एक एक बाइट आप पूरा टेस्ट कर रहे होते हैं, बहुत अच्छी तरीके से मज़े लेकर खा रहे होते हैं, उसकी खाने की स्मेल भी, उसका टेस्ट भी, सब टेक्सचर भी आपको अंदर तक फील हो रहा होता है, तो आप क्या है, आपके डाइजेस्टिव जूसेस बहुत अच्छी तरीके से रिलीज़ होते हैं, क्योंकि आप बहुत च्यूइंग के प्रोसेस में ही बहुत अच्छी तरीके से काम ख़त्म कर देते हैं। आप बिल्कुल माइंडफुल हैं, आप बहुत अच्छे इमोशन के साथ खा रहे हैं, तो आपके अंदर जो फूड जा रहा है तो क्या होगा, आपका डाइजेशन प्रोसेस फास्ट हो जाएगा, क्योंकि आप सपोर्ट कर रहे हैं अपने अंदर के सिस्टम को। और अभी मैंने बताया serotonin कहाँ आपके गट में मिलता है ना, डाइजेस्टिव जूसेस रिलीज़ होते हैं आपके अंदर और सारा डाइजेशन में हेल्प करता है ये। तो जितना अच्छा आप माइंडफुल ईटिंग करेंगे उतना ज़्यादा आपके अंदर serotonin लेवल अच्छे मेंटेन रहेंगे। प्रैक्टिसिंग काइंडनेस, वर्क प्लेस पर भी, घर में भी, बी काइंड। आपको नहीं पता कि कौन किस दौर से गुजर रहा है। मैंने ऐसे बहुत सारे हंसते मुस्कुराते चेहरे देखे हैं जिनके पीछे बहुत दर्द होता है। आपने स्माइलिंग डिप्रेशन के बारे में तो सुना ही होगा, और अगर अगर आपने नहीं सुना है तो मैं बहुत ही जल्दी वीडियो बना दूंगी, क्योंकि स्माइलिंग डिप्रेशन हमारे बीच में ही वो लोग रहते हैं जो हमें हंसते मुस्कुराते दिखाई देते हैं, पर पता ही नहीं चलता किसी को कि वो इतना बड़ा डिप्रेशन के जोन में है या उनको इतनी एंग्जाइटी होती है। सो काइंडनेस प्रैक्टिस कीजिए। जब आप दूसरों के प्रति काइंड होते हैं तो आप जो भी बोल रहे होते हैं, कर रहे होते हैं, सब कुछ आप सुन भी रहे होते हैं, आप फील भी कर रहे होते हैं, वो आपके साथ भी हो रहा होता है, आपका खुद का फ़ायदा है। तो आप जब दूसरों के साथ काइंड होते हैं, अपने साथ काइंड होते हैं, तो उस वक्त आपके अंदर serotonin की बारिश होती है। विजुअलाइजिंग पॉजिटिव सिनेरियोज, यस, आप बैठ जाइए आराम से और कुछ भी अपनी बचपन की, किसी लव्ड वन के साथ की कुछ भी हैप्पी मेमोरीज़, कुछ भी ऐसे आप लास्ट ट्रिप पर गए थे, आपका कोई अचीवमेंट था, कुछ भी आप बैठ कर आराम से वो पॉजिटिव सिनेरियोज जो थे उसको रिकॉल कीजिए और रिकॉल करते करते उसे रीलिव कीजिए, यानी कि देखिए जो दिखाई दे रहा था उस टाइम पर, जो हुआ था, सुने वो जो सब उस टाइम पर आवाज़ें थीं और फील करें वो सब कुछ जो उस टाइम पर आपने फील किया था, यानी कि आप अपनी पांचों सेंसेस को इन्वॉल्व कर कर वो सब एक्सपीरियंस को रीलिव करें। और जब आप उस हैप्पी सिनेरियो को रिकॉल करेंगे, रीलिव करेंगे, तो आपके अंदर serotonin की बारिश हो रही होगी और आप उस बारिश में पूरी तरह से भीग कर हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे, बहुत ही मज़ा आ रहा होगा आपको। इसी तरह से एंगेजिंग इन हॉबीज़, कोई ना कोई हॉबी ज़रूर आपके अंदर ज़िंदा होनी चाहिए। अगर आप अपनी कोई भी एक हॉबी को मेंटेन रखते हैं तो आप बहुत ही खुश रहते हैं। जिन लोगों के पास भी उनकी हॉबी होती है और वो डेली उसे करते हैं तो वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा खुश रहते हैं। तो मैंने आपको ये पच्चीस एक्टिविटीज़ बताई, इनमें से आप कोई भी कर सकते हैं और serotonin की बारिश में जब चाहे आप भीग सकते हैं, नाच सकते हैं, हंस सकते हैं, मुस्कुरा सकते हैं। सो इस serotonin की बारिश में और लोगों को भी भिगाइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगे और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप serotonin की बारिश में भीगते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।